हाय गाइज, आज हम बात करेंगे कि बच्चा दूध नहीं पीता है। बहुत सारे कमेंट्स आ रहे हैं कि बच्चा दूध पीते पीते उसने दूध छोड़ दिया है, हमारा बच्चा दूध नहीं पी रहा है, हम क्या करें। कई दिनों तक अच्छा पी लिया, फिर उसके बाद छोड़ दिया, और कोई तो बच्चा ऐसा है कि उसने शुरू से ही मुंह नहीं लगाया। क्या कारण हो सकते हैं, ये सारी बातें मैं आपके साथ आज शेयर करूंगी। ये सब पुरानी बातें हैं, छोटी-छोटी बातें हैं, कोई नई बातें नहीं है। ये शुरुआत से होती आई है। हमारे बड़े बुजुर्ग भी ये सारी बातें बच्चों को बताते थे, और अब जो नई जनरेशन है ना, उनके पास बड़े बच्चे और बड़े बुजुर्ग नहीं होते हैं, तो फिर उनमें थोड़ी सी दिक्कत आ जाती है। तो आज मैं सारी बातें बताऊंगी आपको, ये सारी दिक्कतें जो है अपने आप ही सॉल्व हो जाएगी। MEENU MOM AND BABY CARE में आप सभी का खूब खूब स्वागत है। और कैसे हैं आप सब? चलिए आज हम बात कर रहे हैं कि बच्चा दूध नहीं पीता है। देखिए, जब बच्चा जो अगर पहली बार आप माँ बन रही हैं उनके लिए तो बहुत ज्यादा दिक्कत वाली बात हो जाती है, क्योंकि बच्चा सिर्फ दूध पे ही डिपेंड रहता है। बच्चा क्यों दूध नहीं पीता है? देखिए, पहले पहले तो जब बच्चा हुआ है उसे तीन चार दिन तो जो है आपके निप्पल पकड़ने में लग जाते हैं। कई बच-, बच्चा नहीं पकड़ पाता है तो उसे बड़ी दिक्कत होती है और वो थक जाता है, उसके बाद वो दूध पीना जो है छोड़ देता है। या फिर आपका दूध पूरा प्रॉपर नहीं बन रहा है और वो उसे ज्यादा खींचने में ज्यादा उसे जोर लग रहा लग जाता है, वो थक जाता है, तभी भी वो रोने लग जाता है और फिर वो जो है छोड़ देता है। कोशिश तो वो खूब करता है, फिर उसके मुंह में जब निप्पल नहीं आती है या फिर दूध नहीं आता है तो वो रोने लग जाता है। फिर आप सोचती हैं पता नहीं मैं तो इसे दूध पिला रही हूँ और ये नहीं पी रहा है, तो ये आ, क्या कारण है? कारण कई हो सकती हैं, एक कारण नहीं हो सकता कि आपका दूध प्रॉपर आ रहा है और बच्चा दूध नहीं पी रहा है और या दूध नहीं, जो निप्पल नहीं पकड़ रहा है। ये सारी बातें जो है एक बात से नहीं होती है, कई बातों से होती है। दूसरी कारण और कारण मैं आपको बताऊं दूसरा, तो दूध जो है बनता है आपका, जैसे मैंने कहा कि कम बनता है, तो आप उसके लिए दलिया ले सकते हैं, दूध दलिया ले सकते हैं। उसके लिए जो दूध की मात्रा आप ज्यादा लेंगे तो आपके बच्चे को भी जो है दूध ज्यादा बनने लग जाएगा। सौंफ लेते हैं, मैंने पहली वीडियो में सारी बातें बता रखी है दूध कैसे बन, बनता है। जब दूध ज्यादा आएगा तो उसका पेट भी भर जाएगा और वो आराम से सोएगा और वो कोई दिक्कत भी नहीं करेगा। अब दिक्कत आती है कि आपके क्वेश्चन ऐसे आते हैं कि उसने पीते पीते छोड़ देता। कई बार बच्चा पी लिया, कई दिन तक पी लिया, अच्छे से पीता है और उसके बाद बीच में पीते पीते छोड़ देता है। इसका कारण ये हो सकता है कि उसके मुंह में छाले हो गए हैं जो आपको पता नहीं चल रहा है, या उसकी जीभ पर सफेद सफेद जो है ना दूध की एक परत सी जम जाती है। आपने कई बार देखा होगा, जैसे हमारी जीभ पे सुबह सुबह होती है ना सफेद, तो बच्चे की दूध पे भी सुबह सुबह जो जीभ पर दूध की एक परत जैसी बन जाती है। और उसके बाद क्या होता है, उसको कोई टेस्ट नहीं आता है दूध का, तो वो छोड़ देता है, फिर रोने लग जाता है। उसे जब टेस्ट, जब दूध का टेस्ट नहीं आता है, वो सोचता है पता नहीं मैं क्या पी रहा हूँ। तो उसे क्या है, उसको साफ करना बहुत जरूरी है। थोड़े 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 दिन बाद वो आप जीभ जरूर उसकी साफ करें। आप जीभ कैसे साफ करेंगे, बच्चा तो जीभ बाहर नहीं निकालेगा। एक गीला कॉटन का कपड़ा ले लिया आप, थोड़ा सा गीला कर ले कपड़े को, जैसे पुरानी सूती साड़ी होती थी ना, जैसे हमारी दादी नानियां पहनती थी सूती साड़ी, ऐसा सूता कपड़ा, सूती कपड़ा या फिर मलमल का कपड़ा जो होता है, एकदम सॉफ्ट कपड़ा ले आप, जो भी आप ले, उसे आप गीला कर ले, साफ सुथरा कपड़ा हो, और उसे बिल्कुल अच्छे से गीला करके धो करके और उसकी जीभ पर धीरे से आप फेर करके उंगली ले आए। इस तरह से बस उसका मैल उतर जाएगा। उसे ज्यादा रगड़ने की करने की आप कोशिश ना करें, बस हल्के से उसके मुंह पे हाथ फेरेंगे जीभ पर, तो वो आराम से जो है फिर उसको टेस्ट आने लग जाएगा और दूध पीने लग जाएगा। और क्या कारण हो सकते हैं, कई बार बच्चे को जो है बुखार हो जाता है, अंदर बुखार रहता है शरीर के अंदर, तो आप लोगों को समझ में नहीं आती है, वो दूध नहीं पीता है। आपने देखा होगा जब आप लोगों को भी बुखार होता है, अंदर शरीर थका थका महसूस होता है ना, तो बड़े भी दूध चाय नहीं पीते हैं, वो कुछ भी नहीं पीते हैं। और कई बार बाहर भी बुखार होता है तो वो नहीं पीता है। या फिर और कोई कारण क्या हो सकता है, पेट दर्द हो जाता है कई बार बच्चे का, जैसे दूध पिलाने वाली माँ ने कुछ बादी वाली चीजें खा ली, या फिर कुछ चने वगैरह हो गए, या फिर कोई ब्रेड वगैरह हो गई, ऐसी कोई चीज खा ली जिससे क्या होता है पेट बच्चे का जो है दूध भारी हो जाता है, फिर उससे जो है पेट दर्द होने लग जाता है, गैस बन जाती है बच्चे को। जैसे आप कई बार ऐसे बनता है कि गैस बनने से नहीं, जैसे आप काम करके आती हैं, रसोई से काम करके आई और उस टाइम पसीना पसीना होती है, बच्चा रो रहा है, आपने दूध पिला दिया, तो वो कई बार क्या होती है पसीने की जो महक होती है उससे भी बच्चा दूध नहीं पी पाता है। आप थोड़ा सा साफ सफाई का ध्यान रखिए, गीले कपड़े से आप दूध की जो है उसको साफ करें, उसके बाद पिलाएं, तो उससे भी जो है बच्चा दूध नहीं पीता है। तो कई कारण होते हैं, कोई एक कारण नहीं होता जिससे बच्चा दूध नहीं पीता है। अब लोग, आप लोग जब कमेंट्स करते हैं तो मैं उसका क्या जवाब दूं, इतने सारे जवाब जब मैं लिखने बैठूंगी तो बहुत सारा टाइम लग जाता है और फिर दिक्कत भी आ जाती है। अब ऐसे ही क्वेश्चन जब एक साथ काफी सारे इकट्ठे हो जाते हैं, फिर मैं एक बार ही ले लेती हूँ उन क्वेश्चनों को और उसके बाद जो है सारी बातें एक साथ। ये कोई नई बातें नहीं, ये आम बातें हैं। जब आप इन चीजों का ध्यान रखेंगे ना तो आपको जो है अपने आप ही समझ आ जाएगी एक दो बार जब आप सुनेंगे तो कि ये कैसे हमारे बड़े बुजुर्ग किया करते थे, कैसे हमारी माएँ किया करती थी, तो आपको सारी बातें समझ में आ जाती। और कई बार क्या होता है, शरीर जैसे थका थका सा होता है ना, तो आप बच्चे की थोड़ी सी गुनगुने तेल से मालिश करें, उसकी अच्छे से उसकी मालिश करें और उसे नहलाएं। आप देखेंगे उसके बाद भी बच्चा कई बार दूध पीने लग जाता है। कई बार सुस्ती सी आ जाती है, बच्चा नहीं पी पाता है दूध। तो ये चीजों को आप अपना कर देखें, आप देखेंगे इन चीजों में से अगर आप कोई भी चीज, अच्छा गैस बनती है कैसे पता करें, ये भी आप जैसे आपके मन में क्वेश्चन आ रहा होगा। गैस की मैंने एक वीडियो बनाई है, अगर आपको वो देखनी है तो आप पूरी देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगी, नहीं तो आप क्या करें, पेट को जो है आप थोड़ा छू करके देखें। बच्चे का पेट ना थोड़ा भारी भारी सा, जैसे हमारा पेट भारी भारी हो जाता है ना, थोड़ा टाइट टाइट सा वो पेट आपको नजर आएगा और बच्चा रोएगा। जब आप उसके पेट को छुएंगे ना तो थोड़ा सा वो ऊपर नीचे मुंह बनाएगा, तो आप समझ लीजिएगा उसके पेट में गैस है। गैस के लिए थोड़ा गुनगुना पानी चम्मच में जरा सा गुनगुना पानी ले और उसमें थोड़ी सी, या कटोरी में ले ले थोड़ा गुनगुना पानी, चम्मच एक ही पानी लेना है, ज्यादा नहीं लेना है, आधी चम्मच के करीब ही। उसमें हल्की सी हींग को कूट करके उसका पानी बना ले और उसे नाभि के चारों तरफ धीरे धीरे आप रुई की सहायता से आप लगा लें। आप थोड़े थोड़े रुई की जो कॉटन, रुई के जो परत बना करके ना, जैसे कपड़ा करके उसके उसके चारों तरफ उसे ऐसे लगा सकते हैं बच्चे के। आप देखेंगे उससे उसको गैस पास हो जाएगी और वो सही हो जाएगा। या फिर आप थोड़ा सा, मैंने सौंफ का पानी भी आप लोगों को बताया था उसी गैस वाली वीडियो में कि थोड़ी सी आप सौंफ को उबाल करके उसका पानी आप थोड़ा सा बच्चे को दे, या फिर आप थोड़ी सी आधी चम्मच से भी कम अजवाइन को आप आधी कप पानी में उबाल करके उसे थोड़ा थोड़ा एक चम्मच के करीब, ज्यादा नहीं देना, बच्चे को पेट गर्म हो जाता है। ये चीजें बहुत हिसाब से देनी होती है क्योंकि ये दवाई है। आप ये ना समझे कि अजवाइन है तो मैं इसको भर के चम्मच दे दूं, नहीं, ये हिसाब होता है बच्चे को। छोटा बच्चा है तो आप उसे चौथाई चम्मच दें, थोड़ा बड़ा बच्चा है तो उसे एक चम्मच दें, और थोड़ा बड़ा बच्चा है तो उसे दो चम्मच दें, फिर आधा कप पी ले, ऐसे होता है। ऐसे नहीं कि आपने पूरा दे देना है। थोड़ा सा अजवाइन का पानी दे सकते हैं, थोड़ा सौंफ का पानी दे सकते हैं। सौंफ को उबाला, ठंडा किया और फिर उसके बाद दिया, गुनगुना सा हल्का सा हो तब आप दे, बिल्कुल गरम गरम बिल्कुल भी बच्चे को ना दे, बिल्कुल जैसा आपकी दूध होता है ना ठंडा, इतना ही आपको ठंडा दूध देना है, गुनगुना सा, ताकि बच्चे की जीभ ना जले, नहीं तो जो है उसके जीभ में जीभ जल जाएगी और वो दूध भी नहीं पी पाएगा। आप इन चीजों का ध्यान रखें, उसकी मालिश करें। मालिश जैसे मैंने आपको बताई थी कि बच्चे की मालिश जो है बहुत जरूरी है। कोई भी तेल से आप कर ले, कोई दिक्कत नहीं है। सरसों का तेल सबसे बढ़िया है, तिल का तेल सबसे बढ़िया है अभी सर्दी के मौसम में, तो आप उसे वो लगाएं। और नहाने से पहले आप उसकी मालिश करें अच्छे से, और उसके थोड़ी देर छोड़ करके उसके नहला करके और उसके बाद आप जो है उसे सुलाएं। आप देखेंगे कितना बढ़िया अच्छे दूध पी करके वो दो तीन घंटा तो आराम से बच्चा सोएगा और एकदम दुरुस्त रहेगा। ये छोटी छोटी जो जानकारी होती है ना, ये एक बार ही आपको जानना होगा और उसके बाद जो है आप बिल्कुल आपके बच्चे को जो है आराम से कोई पाल लेंगी, कोई दिक्कत नहीं आएगा। शुरू शुरू के महीने में काफी दिक्कत आती है। जो पहली बार माँ बनती है उन्हें दिक्कत आती है, जो माँ बनी हुई उन्हें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर आप थोड़ा सा और आगे जाएं, अगर ये सारी चीजें भी कर ली तो आप थोड़ी सी नजर का जो मैंने आपको बताया था ना, बच्चे की नजर बहुत जल्दी लगती है। बाहर वाले की तो क्या पता कैसे लगे ना लगे, लेकिन खुद माँ की जरूर लग जाती है, क्योंकि माँ जब उसे सहलाती रहती है ना तब उसकी नजर लग जाती है कि हाय मेरे बच्चे ने आज बहुत अच्छा दूध पिया है, ये सुंदर लग रहा है, नहाने के बाद बड़ा सुंदर लग रहा है। तो तभी जो है बड़ी बुजुर्ग ना उनको थोड़ा सा काला टीका लगा देती थी कि माँ की नजर भी कई बार बच्चे को बहुत ज्यादा लग जाती है। घर वालों को बच्चा कई बार हंसता है, खिलखिलाता है, खेलता है, तो अपने मन में ही आ जाती है हाय कितना अच्छा लग रहा है ना आज, आज कितने अच्छे से हंस रहा है। बस बच्चे को इतना ही बोलो, बच्चे को नजर लग जाती है। तो थोड़ा सा आप नजर का भी उतार के थोड़ा सा कर सकती है। अगर इन सब के बावजूद भी बच्चा नहीं कर रहा है फिर आप डॉक्टर को दिखाएं, क्योंकि एक दिन तो आप इस तरह से करके देख सकती हैं, एक दो दिन। अगर डॉक्टर कह रहा है इसको कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, फिर आप ये चीजें आजमा सकती हैं। लेकिन एक दिन आप ऐसे अच्छे से करके सारी चीज देख लें। अगर वो लग रहा है कि बच्चा को कहीं से मुंह में छाले नहीं है, जीभ गंदी नहीं है, पेट में अफारा नहीं है, कोई बुखार नहीं है, बच्चा अगर रात बेरात ऐसा हो जैसे रात को कई बार हो जाता है, तो आप ये सारी चीजें आजमा सकती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है इसमें, क्योंकि बच्चा बहुत नाजुक होता है और इन नाजुक अवस्था में समझदारी बहुत जरूरी है। जहां भी थोड़ी सी सब समझदारी नहीं होती है फिर वो जो है काम खराब हो जाता है। तो इन चीजों की जब आप जानकारी रखेंगे तो आप देखेंगे बच्चे को ज्यादातर प्रॉब्लम तो गैस की बनती है, कब्जी की बनती है, या फिर कई बच्चों को दस्ती होती रहती है। इन सारे कारणों मैंने आप लोगों के साथ, बच्चों के साथ शेयर की हुई है कि आप थोड़ा सा नजर का है वो देखें, या फिर मालिश का देखें, आप गैस का देखें। ये सारी चीजें ए टू जेड आपको ध्यान रखनी होती है बच्चा जब छोटा होता है। अगर हम इन चीजों का ध्यान नहीं रखते हैं तो बच्चा जो है कई बार आनाकानी करता है, दूध नहीं पीता है, चिड़चिड़ा हो जाता है या फिर बीमार ही रहता है। ये सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी। तो ये थी छोटी सी जानकारी, अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक जरूर दे और इसे ज्यादा से ज्यादा अपनों के साथ शेयर कीजिएगा। न जाने किसको इसकी जरूरत पड़ जाए किस टाइम पे, क्योंकि छोटे बच्चे होते हैं और कईयों को पता नहीं होता है। जब आप किसी के पास शेयर कर देते हैं और ये देख लेते हैं कि बच्चा हमारा दूध क्यों नहीं पी रहा है, कई कारण है, मैंने एक कारण नहीं बताई है, कई सारे कारण है, आठ दस कारण जो मैंने आपको बताई हैं, जो ज्यादातर घर में यही चीजें देखी जाती है, तो ये आप जरूर उन्हें दिखाएं ताकि उनको भी ये काम आ सके। मिलती हूँ फिर से एक नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you.